तो भैया स्वागत है सभी बालक बालिकाओं और लोंडे लोंडियाओं का आज की इस वीडियो में। और कुछ लोग कह रहे होंगे, भाई ये बंदा वापस से चश्मा वश्मा पहन के बैठ गया। तो भाई पिछले वीडियो भी हमने देखो चश्मे के साथ ही बनाई थी और बंदों का भाई बहुत प्यार मिला। बंदे कह रहे भाई आप बहुत बड़े लगते हो, आपको देखने में मजा आता है भाई चश्मे के साथ। तो हमने सोचा भाई वापस हम चश्मा पहन के बैठ जाएंगे, हमें कौन सा भाई किसे उधार मांग के लाना है चश्मा, घर के चश्मे भाई जब मर्जी पहन के बैठ जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। और भाई देखो ये वाला भी देख के बताना, चलो ये वाला ज्यादा अच्छा लगता है, चलो मैं दूसरा पहन के दिखाता हूँ कि भाई यार ये वाला ज्यादा अच्छा लगता है, जो सा आपको ज्यादा अच्छा लगता है वो वाला पहन के बनाएंगे। और भाई अपने पास और भी है वो भी पहन ले, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब देखो सबसे पहले आपने भाई WAR WIN STREAK देख ली होगी। WAR WIN STREAK opponent भाई अपना अपने साथ ना भाई एक क्लैन टकरा गया, उसकी थी भाई WAR WIN STREAK 20 की, ठीक है। और लेकिन अब वो टकरा गया भाई गलत बंदों से। गलत बंदे कौन थे भाई? गलत बंदे थे भाई हम। अब हमसे टकरा गया भाई, बंदा फंस गया मार्केट में, अब फंस गया तो भाई पेला गया। अब पेला गया तो भाई आप लोगों को दिखाएंगे। चलो जी चलते हैं सबसे पहले वॉर की तरफ। उससे पहले भाई क्लैन वालों को जरा हाई वाई बोल देते, बोल देते भाई हाई टू यूट्यूब बोल दो, क्योंकि भाई ये बंदे भी काफी ज्यादा ना मेहनत करते हैं क्लैन के अंदर। और अब लोग क्या कहेंगे ना, ओहो से हाई टू यूट्यूब बोल दिया, बंदे हाई हाई लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं, वो तो आप देखते रहो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट वाली चीज क्या भाई, कुछ लोग ये कहेंगे कि भाई जब ये वॉर हो रहा था या आप अटैक कर रहे थे, आपने भाई इस वॉर के अटैक लाइव क्यों नहीं किए? अब देखो ये एक बहुत जोरदार सवाल है जो भाई उठेगा ही उठेगा। तो इसके ऊपर भाई मैं आपको बता देता हूं, मेरे घर के पास भाई कीर्तन चल रहा था। अब कीर्तन में भाई वो होता है जब बहुत सारे आसपास की औरतें और भाई लेडीज लोग आपस में बैठ के भाई ढोलक वोलक लेके बैठ जाते हो, भैया भगवान के गाने गाते बहुत ऊंचे बहुत लंबे स्वर के साथ, ठीक है। तो इतनी कैडी आवाज आ रही थी भाई मेरे कमरे में, बस मजा ही आ रखा था, मैं क्या बताऊं आपको, इसलिए भाई मैं लाइव रिकॉर्ड नहीं कर पाया ये अटैक। और भाई तब ये शाम तक चलता रहा भाई, छह बजे तक, तो भाई लाइव करने का अपने पास ऑप्शन ही नहीं रहा। अब जैसे भाई ये खत्म हुआ, हम वीडियो बनाने बैठ गए हैं। तो आओ भाई चलते हैं। अब देखो यहाँ बंदों ने धुम्मा उठा दिया भाई, ओपी ओपी करके और mogambopapa mogambo. देखो भाई बढ़िया मेहनत करता है भाई क्लैन अपना, और बहुत ही ज्यादा एक्टिव क्लैन है भाई अपना इंडियन लेपर्ड्स। बंदे भाई फुल जोश में रहते हैं, इनमें आधी रात भाई आधी रात को 3 बजे भी भाई इनको मैसेज कर दोगे ना तो भाई बंदे एकदम फॉर्म में मिलेंगे। अब सबसे पहले चलते हैं भाई देखो वॉर की तरफ। अब वॉर ये वाला था भाई जो 115 और 110 स्टार के साथ हम जीते। 40 का भाई ये वॉर था। अपोनेंट के सिर्फ भाई तीन ही बेस में से तीन ही, हाँ तीन ही बेस टिक पाए थे शायद, क्योंकि एक हाँ जो पहला था ना भाई अपोनेंट का ये था टाउन हॉल 13, और हमारे थे भाई सारे के सारे बेसिस टाउन हॉल 11 के। देखो अपने बेसिस थे भाई सारे के सारे टाउन हॉल 11 के, और अपोनेंट के ऊपर के पहले और दो बेसिस थे भाई टाउन हॉल 13 मैक्स। भाई ये भी नहीं कि एक दो लेवल के हल्के फुल्के लेवल के। भाई मैं आपको देखो एनिमी का दिखाता हूँ। पहला बंद पहला बंदा जो है भाई, इसके आप जरा प्रोफ़ाइल देख लो, चश्मा हल्का सा नीचा करना पड़ेगा। छियालीस का वार्डन है भाई, इसका मैक्स की रॉयल चैंपियन मैक्स है, किंग मैक्स है, क्वीन मैक्स है, और बहुत सारे भाई इसके ट्रुप्स भी मैक्स है, सारी की सारी भाई इसकी मशीनरी भी मैक्स है, जो ये भाई सीज मशीन ये सारी होती है। तो इसी कारण से भाई ये लोग देखो वॉर जीतते जा रहे होगे। इसी सबसे पहले इनका मैं आपको वॉर लोग भी दिखा देता हूँ। कितना बढ़िया तरीके से ग्रीन चल रहा था भाई इनका, देखो ग्रीन ग्रीन था, पूरी बाहर छाई हुई थी, बाहर छाई हुई थी, और बाहर छाते छाते भाई ये इंडियन लेपर्ड तक आ गए एकदम से, और इनकी बाहर में भैया बस गदी बिठा दी बहुत जोरदार तरीके से। वो भी आपको दिखाएँगे कितना भयानक हमने अटैक करें। तो अपोनेंट का क्लैन देख लो भाई, पूरे वॉर लोग के अंदर चार पाँच ये वॉर आ रहे हुए हैं, और उनमें से भाई अभी लेटेस्ट वॉर हमने चमकाई है। 69 वॉर भाई अपोनेंट ने खेले, 60 वॉर जीते हुए हैं, सिर्फ़ 9 वॉर आ रहे हैं भाई। देखो चाहिए नौ जीते होते हैं नौ सौ जीते होते, अपने हत्थे चढ़ेंगे। और देखो अगर ये टाउनल ग्यारह रहा होता तो भाई 120 ही स्टार मारते हैं इनके ऊपर। ये जो टाउनल तेरह होने की वजह से भाई हमारे अटैक वेस्ट हो गए ना, टाउनल ग्यारह को टाउनल तेरह पे अटैक करने पड़ गए, उसकी वजह से भाई थोड़ी सी देखो गदी बैठ गई अपनी। <laughs> सबसे पहले मैं आपको भाई अपने अटैक दिखाता हूँ, ठीक है। आज मैंने इस वॉर में अटैक करते, जनरली भाई मैं अटैक करता नहीं हूँ। अब वॉर में अटैक क्यों करे, क्योंकि भाई बेसिस बचे हुए थे दो अपोनेंट से, भाई अपने लोगों से हो नहीं पा रहे थे ये। अब सबसे पहले ये वाला बेस देख लो, इस तरह के बेसिस आपको बहुत देखने को मिलते रहते हैं। अब मैंने इसमें क्या गलती करी भाई, इसमें मेरे से एक बड़ी जोरदार गलती हो गई। मैंने ना इसके ऊपर अपने प्लेयर का अटैक देखे बिना ही भाई अपना अटैक चालू कर दिया। अपना अटैक भाई चालू कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं हुई, लेकिन दिक्कत वाली बात यह थी कि अपोनेंट के सीसी के अंदर थी भाई विच, और जब जब आप इलेक्ट्रो से अटैक कर रहे हो और भाई अपोनेंट के सीसी में विच निकल जाती है तो बहुत ज्यादा दिक्कत वाली बात हो जाती है आपके लिए। हमेशा आपके पास भाई पॉइजन होना चाहिए अगर अपोनेंट के सीसी में विच और बहुत सारे आर्चर्स वगैरह गोबलिन्स ये सब भरे हुए हैं, क्योंकि आपके इलेक्ट्रो भाई बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाएँगे अगर आपने बिना पॉइजन के अटैक कर दिया। तो सेम गलती हमने कर दी भाई, और कोर में जाने के बाद ना हमारे इलेक्ट्रो भाई बावड़ी पूंछ की तरह घूमने शुरू हो गए, और ये अटैक भाई बहुत भयानक तरीके से खतरे में आ गया। पर कोई दिक्कत नहीं भाई, खतरे में आ गया तो आ गया। उसके बाद भी भाई अपनी किस्मत बुलंद रही, क्योंकि भाई जिन लोगों के हौसले बुलंद रहते हैं ना उनकी किस्मत भी भाई जोरदार रहती है। <laughs> देखो भाई लाइफ में ना हमेशा जोश में रहो और हमेशा चिल मोड में भी रहो साथ ही साथ, ठीक है। ज्यादा दिक्कत मत लिया करो, ना ज्यादा टेंशन लिया करो भाई, अपना खाओ पियो मौज से जियो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब देखो भाई खाने पीने का भाई मैं पेप्सी पीने की बात कर रहा हूँ और भाई बढ़िया बढ़िया खाना खाने की बात कर रहा हूँ भाई, गलत वे में मत इन चीजों को लेना, ठीक है भाई। कभी बंदे कहेंगे भाई mogambo तो ये चीजें सिखाता है वो चीजें सिखाता है, भाई ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और चलो ये वाला अटैक हो गया, बहुत बढ़िया आसान था, मतलब इसमें थोड़ा आसान बेस था, पर इसके ऊपर जो मेरा अटैक हुआ ना ये थोड़ा रगड़ रगड़ के थ्री स्टार हुआ। इसके बाद जो भाई नंबर पांच पे अटैक किया था ये बेस था भाई एक जोरदार शानदार जबरदस्त बेस। अब ये वाला बेस देखो भाई, इसके ऊपर मैं थोड़ी देर तक तो सोचता ही रहा अटैक कहां से करूं, बट फिर भाई जब प्लान बन गया ना उसके बाद प्लान बनते इस बेस की ना भाई गद्दी बिठा दी गई। और देखो टाइम थोड़ा कम है, अब मेरे भाई क्लैन वाले भी वीडियो देखेंगे ही है ना, इंडियन लेपर्ड वाले भी सारे के सारे, अब वो कहेंगे भाई मेरा अटैक नहीं दिखाया और मेरा अटैक नहीं दिखाया। भाई मैं किस किस के अटैक इसमें दिखाऊंगा, क्योंकि ज्यादा लंबी वीडियो अपना रिकॉर्ड कर नहीं सकते, बहुत ज्यादा लंबी वीडियो भाई फिर देखने में अच्छी सी नहीं लगती। ऑलरेडी कल भाई 20 मिनट की वीडियो हो गई थी, पर भाई वो मुद्दा इतना गर्म था कि वहां पे भाई लोग थोड़ा सिर्फ अपना भाई बता रहे थे कि ये बात है ये नहीं है, बाकी जो हुआ भाई कोई बात नहीं, सबके जो जिनका जो नसीब है भाई उनको वो मिल जाता, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे भाई ये वाला बेस देख लो, बेस था बहुत जोरदार शानदार जबरदस्त, लेकिन उससे खतरनाक पड़ गया भाई इसके ऊपर अटैक। इसके ऊपर अटैक खतरनाक इसलिए पड़ गया क्योंकि भाई प्लानिंग बहुत बढ़िया करी थी हमने इस बेस के अटैक के ऊपर, और तो इसकी तो भाई गदी बैठनी तय ही थी। अब लेकिन सबसे खतरा वाला क्या बात थी ना इसमें, इसकी चार चार एक्सबो भाई एयर थी, और जब भाई मेरे बार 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 इलेक्ट्रो यहाँ पे पहुंच रहे ना एयर एक्सपो की तरफ, भाई मैं अपने आर्मी कैंप के ना, आर्मी कैंप के अंदर बार बार रॉयल चैंपियन को ढूंढ रहा, और फिर बार बार मैं याद करूं भाई ये तो मेरी टाउनल ग्यारह की आईडी है, इसमें रॉयल चैंपियन होती ही नहीं है। मेरा बार बार मन करे कि भाई मैं रॉयल चैंपियन छोड़ के ना इन्हें <laughs> एक्सपो को तोड़ दूं, और फिर एक्सपो फिर भाई वापस से अपनी रॉयल चैंपियन को ढूंढूं और आर्मी के अंदर, और भाई वो मिला ही ना। पर चलो कोई बात नहीं, फिर भी भाई अटैक थ्री स्टार तो हमने मारी दिया और कंफर्टेबली मार दिया भाई, थ्री स्टार मुश्किल ज्यादा हुई नहीं इस बेस के ऊपर, और ये बेस काफी इंपॉर्टेंट था जो कि भाई हमने मार दिया। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ टाउन हॉल दस के ऊपर अटैक। टाउन हॉल दस के ऊपर किसका अटैक दिखा देंगे आपको, हम्म, क्या नाम है इसका, डेविल राजन, डेविल राजन लग रहा भाई ये। ओहो बारह विच आठ लाइटनिंग, ओहो इन्फर्नो तोड़े होंगे भाई इसने। यही अटैक दिखाता हूं आपको, बारह विच तीन गोलेमन। गोलेमन समझते हो ना भाई आपको, गोलम जिनको कहते हैं उनको हम कहते हैं गोलेमन। तीन तीन गोलेमन लेके आया सीज, और भाई वॉल रैकर लेके आया ये एक पॉइजन। हाँ भाई देखो लाइटनिंग से तोड़ रहा लोंडा, इन्फर्नो उसको तोड़ रहा भाई ये, इन्फर्नो इसके दुश्मन है, इन्फर्नो को ना जीने देगा भाई ये। पर मेरे ख्याल से इसको इन्फर्नो तोड़ने की जरूरत भी नहीं थी, क्योंकि जो सिंगल टारगेट इन्फर्नो होते हैं ना, और अगर आप मास विच के साथ अटैक कर रहे हो तो भाई उनको तोड़ो ही मत, कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जब आपकी इतने सारे विच के वो इतने छोटे छोटे से बालक भाई बेस के ऊपर घूमेंगे ना, तो सिंगल टारगेट इन्फर्नो आपका भाई कुछ नहीं उखाड़ पाएगा। मल्टी टारगेट इन्फर्नो तो उस मल्टी टारगेट इन्फर्नो को तोड़ दो, और बाकी जो सिंगल टारगेट इन्फर्नो है भाई उसको छोड़ दो, उसको पड़ा पड़ा हारने दो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको दिक्कत वाली बात ही महसूस नहीं होगी। तो इस तरह का भाई ये अटैक था। बट फिर भी भाई देखो बंदे ने थ्री स्टार करा है तो हम भाई आपको दिखा भी देंगे। अब भाई ये बंदा कौन है, इतने सारे बंदे क्लैन के अंदर, भाई देखो मैं कोई सोच के दिखा नहीं रख के भाई किसका दिखाना है किसका नहीं दिखाना, जिसका अपने ओ भाई एक सौ अड़तीस दो सौ अड़तीस मैसेज आ गया आपको दिख रहा है भाई ये कोने में बंदे कैसे बारह लोग के हो रखे, कह रहे भाई हमको भी नेक्स्ट वॉर में ले ये ले वो लो। अब इनको ये लग रहा है कि भाई सारे अटैक दिखा देंगे हम, भाई जो लोग वॉर में नहीं है वो लोग कह रहे होंगे यार हम लोग वॉर में नहीं है तो शायद मेरे अटैक ना दिखा पाए। भाई ऐसा कुछ नहीं है, जब तक वीडियोस आती रहेंगी, जब तक ये क्लैन रहेगा तब तक वीडियोस आती रहेंगी, और जब तक भाई ये क्लैन तब तक रहेगा जब तक भाई CLASH OF CLANS रहेगी, ठीक है। तो जब तक मतलब कि भाई जब तक हमें तब तक भाई वीडियोस आती रहेंगी इस क्लैन के ऊपर भी, हमारे कॉन्ट्रैक्ट क्लैन के ऊपर भी, और एक क्लैन और है भाई हमारा C W L four C K clan, ठीक है, उसके ऊपर भी आती रहेंगी। अब एक अटैक और दिखाते हैं आपको, टाउन हॉल दस है ये भी, हाँ भाई ये भी टाउन हॉल दस है, लेकिन इसमें भाई आर्मी का थोड़ा सा फर्क है।
दस बॉलर, दस विच और दो गोलेमन। दो गोलेमन लेकर आए हैं भाई इस बार। गोलेमन और सीसी के अंदर है भाई होग राइडर होते हैं इस वाले अटैक के अंदर, क्योंकि सीज बैरक आपको दिख रहा होगा। अब इसमें क्या होता है, दो गोलेमन छोड़ते हैं, उसके पीछे से भाई विच को स्प्रेड करके छोड़ देते हैं। बीच से भाई सेंटर से किंग और क्वीन को छोड़ा जाता है और सेंटर में ही छोड़ा जाता है भाई सीज बैरक को भी। अभी यहाँ पे भाई ये बंदा वेट कर रहा है कि कब फनल सी बन जाए, उसके बाद भाई बॉलरों से बॉलिंग चालू करवाएगा। उससे पहले भाई बॉलिंग चालू कराने के लिए इसने मना किया हुआ है। चलो जी देखते हैं कितनी देर में बॉलिंग चालू कराएगा। भाई बॉलिंग चालू करवा दिया इसने, साथ में अपनी क्वीन भी छोड़ दी है। ठीक है जी, किंग कहाँ है इसका ढूंढना पड़ेगा भाई। किंग घूम रहा पैका के साथ, जोरदार तरीके से घूम रहा किंग, कोई दिक्कत नहीं है। ओहो सीसी डाल दिया भाई, सीसी कह रहा हूँ पॉइजन डाल दिया भाई सीसी के ऊपर। उसके बाद वैसे बेस अच्छा था यार, ये अटैक भी इसका मतलब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सही तरीके से इसने सही जगह से तोड़ दिया था इसको, वॉल रैकर वॉल्स को मतलब, क्योंकि यहाँ से तोड़ने पे ही इसको मैक्सिमम बेनिफिट हो रहे थे। और थोड़ा सा अटैक ये फंस भी गया था क्योंकि सिंगल टारगेट इन्फर्नो में कंपार्टमेंट में क्वीन घुस गई तो सही रहा, अगर नहीं घुसती तो भी कोई दिक्कत नहीं होती भाई। बहुत लंबी चौड़ी आर्मी बची हुई थी, कैसे ये बेस बचता, बच ही ना सकता था। हम तो खामा खा की बात में उल्टी सीधी कमेंट्री चल रही है यार, कोई बात है कोई मतलब है। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा भाई टाउन टाउन नौ का एक जोरदार सा अटैक, ठीक है जी। और यार अभी कुछ लोग कहेंगे भाई टूर्नामेंट टूर्नामेंट के बारे में बता दो, भाई अभी हाल फिलहाल में कोई टूर्नामेंट ही नहीं चल रहा तो भाई कैसे क्या बता दूं। अभी अभी तो भाई सुपर दिवाली चालू होएगा, वहां पे तुम्हारे भाई ने ऑलरेडी छाती छोड़ी करके भाई पार्टिसिपेट किया हुआ है। वहां पे कोशिश करेंगे भाई एक से एक किलन की गद्दी बिठाने की, और देखेंगे भाई हम गद्दी बिठा पाएंगे या हमारी गद्दी बैठ जाएगी, ये तो भाई बताएगा समय ही। तो चलो भाई अगले वो अटैक की तरफ चलते हैं। टाउन हॉल नौ के एक दो अटैक आपको दिखाते हैं, बढ़िया बढ़िया जोरदार शानदार जबरदस्त जिंदाबाद वाले। ओहो टाउन हॉल दस आ गया। टाउन हॉल दस का भाई कोई अटैक नहीं दिखा सकता मैं, ठीक है। टाउन हॉल दस वाले तो गलती से बोल मत देना भाई, हमारा अटैक दिखा दो। अब मैं आपको दिखाऊंगा टाउन हॉल नौ के ऊपर अटैक। ओहो ये तो भाई एकदम नकली बेस है, चश्मा हटाना पड़ेगा भाई, असली सा बेस ढूंढ के दिखाऊंगा मैं आपको। कोई स्काउट कर लेते हैं, जो बढ़िया बेस लगेगा भाई उसके ऊपर दिखाएंगे। फुल्ली मैक्स होना चाहिए एकदम, ऐसा नकली वकली बेस नहीं होना चाहिए भाई जिसके अंदर जान हो। जैसे भाई अंबुजा सीमेंट के अंदर जान होती है ना, उसी तरीके से भाई किसी बेस के अंदर जब हमें पूरी भरपूर जान मिलेगी ना टाउन हॉल नौ के, उसके ऊपर दिखाएंगे। अब जैसे भाई ये वाला बेस है एकदम भाई फुल्ली मैक्स है और जोरदार तरीके से, इससे भी आगे चलते हैं तो और अच्छा मैक्स बेस मिलेगा। ये भी नहीं, और ऊपर चलो और सबसे बढ़िया मैक्स बेस देखेंगे इनका, जिन्होंने भाई एकदम धुम्मा उठा रखा हो उसके ऊपर। हाँ ये देखो ये वे, ये वाला बेस अच्छा है, इस वाले बेस के ऊपर हम दिखाते हैं कैसे गदी बिठाई गई इसकी। अब आर्मी देख लो वापस से, दस विच दस, अरे टाउन हॉल दस ने अटैक कर दिया यार, ये लोंडो का दिमाग खराब है। टाउन हॉल दस से टाउन हॉल नौ पर अटैक कर रहे हो, फिर मेरे से कहते हैं बंदे भाई आपने टाउन हॉल दस से टाउन हॉल नौ के ऊपर अटैक दिखा दिया। <laughs> भाई ऐसे इतने सारे अटैक में कैसे ध्यान रखो कि भाई टाउन हॉल दस ने टाउन हॉल नौ पे कराया, टाउन हॉल आठ ने नौ पे कराया, भाई बड़ा मुश्किल काम होता है। और तुम्हारे भाई एकदम भाई अनकट वीडियो बनाता है तो एक ही चांस होता है भाई वीडियो रिकॉर्ड करने का, उसमें भाई देखो देखना थोड़ा मुश्किल होता है। अब ये तो टाउन हॉल नौ वाले के भाई वीडियो ही ना मिल रही कोई, नीचे ही देखना पड़ेगा भाई जब टाउन हॉल नौ ने टाउन हॉल नौ के ऊपर अटैक किया हो।
भाई ये वाला अटैक है टाउन हॉल नौ का, टाउन हॉल नौ के ऊपर। देखो तीस के राजा है, तीस की रानी है, दो रेज है, एक जंप है और एक आपकी भाई फ्रीज है, एक पॉइजन है। बाईस हो गए किंग क्वीन की भाई सुसाइड वॉक है, साथ में गोलेमन है और गोलेमन से टारगेट किया जाएगा, किंग से टारगेट किया जाएगा अपोनेंट की क्वीन को, और किंग को भी मारने की कोशिश तो नहीं कर सकते क्योंकि किंग है दूसरे साइड पे, यानी कि सीसी मारने की कोशिश की जाएगी भाई, और कोशिश करी गई है तो भाई इसको मार भी दिया गया होगा, छोड़ा भी ना गया होगा। चलो जी अब ये अटैक देखते हैं जोरदार। भाई देखो बंदे भरे पड़े एकदम एकदम प्रो भरे पड़े हैं भाई पूरे क्लैन के अंदर। एक बार को भाई आप कॉन्ट्रैक्ट किलर से बच सकते हो, पर इंडियन लेपर्ड से बचना आपका बहुत मुश्किल है अगर आपकी भाई वोर अपनो अप्पा अप्पा लोगों के साथ भाई बैठ गई, ठीक है जी। क्योंकि लोअर टाउन हॉल का भाई बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत खतरनाक क्लैन हम इसको तैयार करेंगे जो भाई इंडिया के अंदर धुम्मा उठा देगा आने वाले टाइम में। लोअर टाउन हॉल के अंदर तो भाई अच्छे अच्छे क्लैन को हम हरा के छोड़ेंगे, किसी को नहीं छोड़ेंगे। जो मिक्स टाउन हॉल के भाई क्लैंस होते हैं उनके अंदर तो भाई एक ही बोल वाला होगा, वो नाम होगा भाई इंडियन लेपर्ड, जो कि भाई अपने भाई लोगों का क्लैन है, सिर्फ अपना नहीं है भाई, पचास बंदे उनचास बंदे और भी हैं जो भाई क्लैन के अंदर कर्मठ रूप से चालू रहते हैं। जैसे भाई ये बंदे लगे हुए हैं वेटिंग वेटिंग, मतलब दस बारह पंद्रह बंदे भाई हर वक्त ऑनलाइन ही रहते हैं। और अभी देखो वॉर दोबारा चालू हो गई है किंग वॉरियर्स के साथ भाई, अपोनेंट की इनकी भी WAR WIN STREAK एक ही है, इनका तो चलो कोई खास WAR WIN STREAK नहीं लग दिया। पर यार ये देखो, ये मेरे मिसमैच समझ में नहीं आ रहा, मिसमैच भाई ये क्यों हो रहा है हमारे भाई। देखो टाउन हॉल ग्यारह से ऊपर का कोई प्लेयर ही नहीं है और अपोनेंट में भाई टाउन हॉल बारह आ गए हैं, वो भी तीन तीन। पर चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इस तरह के मिसमैच से भाई एक बार को क्लैन हार जाए तो हार जाए, वैसे तो भाई ये हारने से रहा अगर भाई नॉर्मल फेयर वॉर होती है या फिर फेयर अपोनेंट हमको टकराते हैं, ठीक है भाई। तो ये तो थी भाई अपोनेंट की बीस की WAR WIN STREAK हमने कैसे तोड़ी, तो बताना भाई कैसी आपको ये वीडियो लगी, और भाई अगर पसंद आई हो तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलेंगे आपसे भाई बहुत ही जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए भाई आप सभी अपना क्या रखें।